Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 23rd of February 2021. तो गाइज आज है तारीख 23 फरवरी 2021 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. आपको ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इसको ज्वाइन कर लेना। अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस चैनल का लिंक दे रखा है Telegram link के नाम से, वहाँ से भी आप लोग डायरेक्टली इसको ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे ज्वाइन करने से फ़ायदा ये होगा आप लोग को डेली न्यूज़पेपर का पीडीएफ मिल जाता है, बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में। तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप लोगों को मैप में जाकर देखना है मॉरिशस को कि मॉरिशस कहाँ पर लोकेटेड है, क्या है इसकी एग्जैक्ट लोकेशन, किस किस से बाउंड्री शेयर करता है, और ये सारी चीज़ें देखने के बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना है, जिससे आप लोगों को एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो जाएगी। नाउ देखेंगे कौन कौन से आर्टिकल्स हमें डिस्कस करने हैं। नाउ सबसे पहला आर्टिकल आता है ये वाला। यहाँ पर बात करी गई है चाइना का प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, वो इंडिया के अंदर विजिट कर सकते हैं ताकि ब्रिक की जो समिट होने वाली है उसको अटेंड कर पाएँ। तो चाइना के द्वारा बोला गया कि भाई जो भी ये बॉर्डर के क्राइसिस हुए हैं, यानी कि आपस में अभी इंडिया और चाइना के बीच में जो भी डिस्प्यूट चल रहे थे इतने लंबे समय से, जो भी बॉर्डर के ऊपर जो भी झड़प चल रही थी दोनों के आपस के बीच में, इसका कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए इस ब्रिक्स की समिट के ऊपर। नाउ ये ब्रिक्स क्या है, यहाँ पे इसके बारे में जान लेते हैं। ब्रिक्स के अंदर बेसिकली आती हैं हमारी पांच कंट्रीज़, कौन कौन सी, बी से ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना, एस से साउथ अफ्रीका। तो ये ब्रिक्स के बन जाती हैं हमारी पांच कंट्री से ही पूरा का पूरा ब्रिक्स बनता है। इसको याद रखना है आपको, पांच कंट्रीज़ कौन कौन सी आती हैं, बहुत ईजी है क्योंकि यहाँ पे कंट्री के स्टार्टिंग के नेम से ही जो है इसका नाम रखा गया है। नाउ इसकी जो आ, आप कह सकते हो समिट है वो इंडिया के अंदर होने वाली है। तो बात ये करी जा रही है चाइना का जो प्रेसिडेंट है वो विजिट कर सकते हैं इंडिया में ताकि जो ब्रिक्स है इसके समिट को वो अटेंड कर पाएँ। लेकिन यहाँ पर इनके द्वारा एक और स्टेटमेंट क्या दिया गया कि भाई जो बॉर्डर के इशू हैं दोनों के बीच में वो उसका इम्पैक्ट इस चीज़ के ऊपर नहीं पड़ना चाहिए। ठीक है, ये था आर्टिकल। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल, यहाँ पर ये वाला, और ये भी आर्टिकल आगे दे रखा है पेज नंबर थ्री के ऊपर थोड़ा सा डिटेल में, लेकिन क्या कहना चाहता है मैं आपको बता देता हूँ। जो भी दिल्ली में राइट देखने को मिले हैं, यानी कि पिछले साल फरवरी से, पिछले साल फरवरी 2020 से जितने भी दंगे हुए हैं दिल्ली में, उसकी वजह से बहुत सारे लोगों का नुकसान हुआ है। प्रोटेस्ट देख लो या कुछ भी चीज़ें देख लो, उसकी वजह से बहुत लोगों का नुकसान हुआ है और वो जो विक्टिम्स हैं उनके लिए सरकार आ गई है कंपनसेशन देने के लिए। अब यहाँ पे दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा बोल दिया गया भाई 26 करोड़ रुपए का कंपनसेशन दिया जाएगा, मुआवजा भरा जाएगा उन लोगों को जिनका जो भी यहाँ पर दिल्ली राइट के विक्टिम्स बने हैं।
जो भी यहाँ पे दिल्ली के अंदर दंगे हुए हैं पिछले साल फरवरी से, जिनका भी नुकसान हुआ है इसके अंदर, उन सबको यहाँ पे भरपाई करने के लिए यहाँ पे सरकार इतने पैसों का एलोकेशन कर रही है। ओके, चलो आगे बढ़ें। उसके बाद आते हैं पेज नंबर सेकंड की तरफ। पेज नंबर सेकंड पे आता है हमारे पास ये वाला आर्टिकल, टूल किट केस के बारे में बेसिकली बताया गया है। देखो टूल किट केस को मैं पिछले कई दिनों से और डीपली पढ़ा चुका हूँ। यहाँ पे मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ हुआ क्या है। टूल किट केस के अंदर में अभी यहाँ पर हमने कल भी डिस्कस किया था, इस केस में जो है दो पर्सनैलिटी हैं जिनकी, जिनसे क्वेश्चन करे जाएंगे, कल मैंने ये बताया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो चुके हैं मंडे में, इन दोनों से खूब सारे क्वेश्चन करे गए, लगभग आठ घंटे तक लगातार क्वेश्चन करे गए, ठीक है। तो किससे, निकिती, निकिता जैकब और साथ ही साथ शांतनु। तो ये दो पर्सनैलिटी हैं जो कि इस टूल किट के केस के अंदर फंसे हुए हैं। साथ ही साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी वो भी फंसी हुई है टूल किट केस के अंदर, वो कौन है, दिशा रावी। तो ये तीन लोग बेसिकली इसके अंदर फंसे हुए हैं। नाउ यहाँ पे टूल किट केस क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखो टूल किट क्या है, बेसिकली एक डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। अब ये डॉक्यूमेंट जो है, ये जो तीन लोग हैं इनके द्वारा शेयर कर दिया शेयर कर दिया गया था हमारी कंट्री के अंदर, ट्विटर पर शेयर किया गया। अब ये जो डॉक्यूमेंट है इसके अंदर पता है क्या था, जो फार्म प्रोटेस्ट है इसका काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड थी। जैसे कि यहाँ पे जो आर्टिकल्स आते हैं ना, उनके अंदर ये बताया जा रहा है कि भाई खालिस्तानी और ये सारी चीज़ें जो है इसके अंदर मेंशन करी गई थी, जिससे कि यहाँ पे क्या है, हमारी कंट्री की सोवरेनिटी के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। हमारी कंट्री के लिए काफ़ी आप कह सकते हो घातक हो सकता है ये सारी चीज़ें, हमारी कंट्री को एक तरीके से जो है डिसरिस्पेक्ट करता है ये सारी चीज़ें। तो फिर इसके तहत यहाँ पर ये टूल किट केस जारी करा गया और फिर दिल्ली पुलिस ने क्या करा, इन तीनों को ही यहाँ पे अरेस्ट कर लिया, ठीक है। निकिता, शांतनु और तीसरी हैं एक्टिविस्ट दिशा रावी। दिशा रावी का तो केस मैं कई बार डिस्कस कर चुका हूँ, पिछले हफ्ते ने हमने बहुत बार इसको डिस्कस किया है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे बोला गया था कि मंडे में इनसे क्वेश्चन करे जाएंगे और क्वेश्चन हो भी गए हैं, लगभग लगभग आठ घंटे तक लगातार इनसे क्वेश्चन करे गए हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट जो है आर्टिकल, एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पर दे रखा है, कुछ खास नहीं है, बट यहाँ पे क्या है, दिल्ली के अंदर जो एयर क्वालिटी है उसको हम लोगों ने थोड़ा सा इंप्रूव होते हुए देखा है आज, ठीक है। लेकिन बेसिकली अगर हम बात करें तो एयर क्वालिटी बहुत बुरी सिचुएशन है और आज के टाइम पर एयर क्वालिटी में और आ, बहुत सारे आप देख पाओगे सिचुएशन देखने को मिलती है, बहुत सारे लोगों की डेथ हो रही है इस बैड एयर क्वालिटी की वजह से। अगर कोविड नाइन्टीन जाता है तो दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम लोगों को देखने को मिलेगा बैड एयर क्वालिटी, ठीक है। यानी कि एयर क्वालिटी आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा बुरी हो चुकी है। इसके अंदर ढेर सारे पॉल्यूटेंट्स पाए जाते हैं, खासकर जो सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है वो पीएम होता है, पार्टिकुलेट मैटर, ठीक है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा मौतें होती हैं भारत के अंदर। नाउ पेज नंबर थ्री की तरफ बढ़ेंगे। पेज नंबर थ्री में मैंने अभी ये वाला आर्टिकल पेज नंबर वन के ऊपर डिस्कस किया कि भाई 26 करोड़ रुपए तक का कंपनसेशन दिया जाएगा जो 2200 राइट विक्टिम्स हैं, ऐसा यहाँ पे सरकार बोल रही है, ठीक है। हमने अभी डिस्कस किया था जिन लोगों का भी नुकसान हुआ है उनको कंपनसेशन देने का, उनका मुआवजा भरने का यहाँ पर पूरी पूरी कोशिश करेगी हमारी सरकार।
और उसके बाद आता है बराबर में नेक्स्ट आर्टिकल। इसके अंदर बताया गया पुलिस ने बोला है नियरली अभी भी क्या है 50% तक जो केसेस हैं रिलेटेड टू द राइट्स, जितने भी दंगे हुए हैं इन सब जो दिल्ली के अंदर देखने को मिलते हैं ज़्यादातर, तो इनमें से जो 50% तक केसेस हैं वो अभी भी सॉल्व नहीं हुए हैं। तो उनकी, उनको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर लगे पड़ी है दिल्ली पुलिस। तो यहाँ पर यही बताया गया, दिल्ली पुलिस ने मंडे में बताया 755 केसेस में से लगभग 355 केसेस जो हैं अभी भी सॉल्व नहीं करे गए हैं और इसके लिए यहाँ पर काम चल रहा है। सारे पॉसिबल एफर्ट्स जितने भी हैं वो सब लगे सब यहाँ पर लगाए जा रहे हैं और ताकि जो ये भी अनसॉल्व केसेस हैं उनको जल्दी से जल्द सॉल्व करा जाए। तो आप देख सकते हो क्या सिचुएशन है आज के टाइम पर कंट्री पे कि जो राइट्स के केसेस हैं, ये दंगे वाले, प्रोटेस्टिंग और ये जो वाले ये ये सब केसेस हैं ये भी अभी तक सॉल्व नहीं हो पाए हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पर। यहाँ पे एक आर्टिकल आता है ये वाला, इसके बेसिस पे आज हमें एक एडिटोरियल भी डिस्कस करना है, तो मैंने सोचा आपको यहाँ पर थोड़ा सा मैं एक ओवरव्यू दे दूँ। तो जो एजुकेशन है, एजुकेशन के अंदर एक बहुत बड़ा गैप क्रिएट हो चुका है इस पैंडमिक के दौरान पे, ठीक है। तो पैंडमिक की वजह से एजुकेशन सेक्टर के अंदर एक बहुत बड़ा गैप कैसे क्रिएट हुआ? सबसे बड़ी बात तो भाई स्कूल कॉलेजेस ये सब बंद रहे बहुत टाइम तक और बच्चों ने घर पे तो बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी है, सभी लोगों को मालूम है। तो उसी की वजह से यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत बड़ा गैप क्रिएट हो चुका है। इनफैक्ट बहुत सारे ड्रॉप आउट हो चुके हैं, बहुत सारे लोगों ने स्कूल छोड़ दिया है। मैं अभी आपको एक डेटा बताऊंगा कितने लोगों यहाँ पे, कितने बच्चे ऑलरेडी स्कूल छोड़ चुके हैं, कॉलेज छोड़ चुके हैं इस पैंडमिक की वजह से, ठीक है। क्यों? उनके पास फाइनेंशियल लॉस हो गया या फिर और कोई प्रॉब्लम की वजह से। तो यहाँ पर बहुत बड़ा गैप ये देखने को मिला। नाउ आगे बढ़ेंगे और चलते हैं आगे। नाउ आते हैं पेज नंबर एट की तरफ और पेज नंबर एट पर यहाँ पे एक आर्टिकल आप लोग को देखने को मिलेगा। केरला गवर्नमेंट ने क्या करा, एनुअल कर दिया एग्रीमेंट जो यूएसए के फर्म के साथ किया था। यानी एनल मतलब आप कह सकते हो इनवैलिड, इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया। एक एग्रीमेंट करा था यूएस फर्म के साथ और वो एग्रीमेंट किस चीज़ को लेकर था, ये था 2950 करोड़ रुपए का, 2950 करोड़ रुपए का ये पैक्ट साइन किया गया था ताकि जो केरला और यूएस की फर्म है ये दोनों मिलकर एक डीप सी ट्रॉलिंग फ्लीट बनाएंगे। यानी कि ट्रॉलिंग क्या होता है, मछली पकड़ने का तरीका होता है, मछली पकड़ने का तरीका होता है। तो उस चीज़ के ऊपर काम करेंगे। तो यहाँ पर जो ये पैक्ट साइन किया गया था केरला गवर्नमेंट ने उसको इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे यूएस की फर्म जिसके साथ ये पैक्ट साइन किया गया था वो है ईएमसीसी, एक इंटरनेशनल है, एक इंटरनेशनल फर्म यहाँ पर कहलाई जाती है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है यहाँ पर अभी हमने ये वाला आर्टिकल डिस्कस किया है पेज नंबर वन की तरफ कि अभी ब्रिक्स समिट में यहाँ पर क्या हो रहा है और जो चाइना के प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग, उनका कहना है कि भाई वो इंडिया में विजिट कर सकते हैं इस समिट को अटेंड करने के लिए और जो बॉर्डर्स के डिस्प्यूट हैं उनको ना गिना जाए, उनसे यहाँ पर कोई विवाद ना रखा जाए चाइना के साथ, ठीक है। उसके बाद आते हैं पेज नंबर नाइन की तरफ। यहाँ पर दिशा रावी के वाला केस आ गया फिर से, मैंने अभी आप लोगों को डिस्कस किया टूल किट वाला केस, ठीक है। उसी से रिलेटेड यहाँ पे बताया गया जो दिशा रावी हैं वो इस समय पुलिस कस्टडी के अंदर हैं, ठीक है।
ये दिशा रावी 22 साल की लड़की है, ये एक ओल्ड क्लाइमेट एक्टिविस्ट है। तो तेरह फरवरी को जो है इनको अरेस्ट करा गया था। पहले तो पाँच दिन की कस्टडी के लिए सेंड किया गया, ठीक है। पहले क्या करा, इनको पाँच दिन की पुलिस कस्टडी में डाला गया, फिर उसके बाद तीन दिन की जुडिशल कस्टडी के अंदर डाला गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि इन्होंने क्या करा था, एक टूल किट शेयर कर दिया था अपने ट्विटर हैंडल पर, और ये टूल किट में किसके द्वारा शेयर किया गया था, बेसिकली एक इंटरनेशनल पर्सनैलिटी के द्वारा सबसे पहले शेयर किया गया था, जिसका नाम है ग्रेटा थनबर्ग। और फिर उसके बाद यही वाला टूल किट जो इसने शेयर किया था, इसके अंदर थोड़ा सा दो लाइन एडिट कर कर क्या करा, इसे जो एक्टिविस्ट हैं दिशा रावी, इन्होंने इस टूल किट को एज it is share कर दिया, जिसकी वजह से यहाँ पर दिल्ली पुलिस ने यह एक्शन लिया। दिल्ली पुलिस का कहना था कि भाई कंट्री की कहीं ना कहीं डिसरिस्पेक्ट हो रही है ये इस टूल किट के दौरान। चलो आगे बढ़ते हैं, उसके बाद पेज नंबर टेन की तरफ आते हैं। यहाँ पर एक आर्टिकल ये वाला है, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि भाई देखो पांच स्टेट्स ऐसे हैं आज के टाइम पर जहाँ पर कोविड के केसेस इस तरीके से बढ़ रहे हैं। ये जो ग्राफ है ना ऐसा जा रहा है भाई, बहुत तेज़ी से जो है केसेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, अचानक से देखने को मिल रहे हैं। उसमें सबसे पहले टॉप पर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में आप देखोगे साथ ही साथ केरला, तमिलनाडु और भी अन्य स्टेट्स हैं जहां पर ये कोविड के केसेस अचानक से बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसके बेसिस पे आज का हमारा थंबनेल भी है और वो आज का एडिटोरियल का कार्टून पिक्चर भी है, ठीक है, उसको भी डिस्कस करेंगे आगे हम। तो यहाँ पे आप देख पाओगे महाराष्ट्र में लगभग छः हज़ार नौ सौ इकहत्तर केसेस, केरला में चार हज़ार सत्तर केसेस, तमिलनाडु में चार सौ बावन, तो ये लगभग जो आप कह सकते हो छियासी पॉइंट तीन, ठीक है, छियासी पॉइंट थ्री प्रतिशत तक जो नए कोविड नाइन्टीन के केसेस हम लोग को निकलते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये एक आप कह सकते हो सिचुएशन ऐसी है जिसके ऊपर सोचा जाए और यहाँ पर हम लोग को स्टेप्स उठाने पड़ेंगे ताकि इस चीज़ को यहीं पर रोक दिया जाए, अदरवाइज़ जो है सिचुएशन पहले जैसे ही हो सकती है, ठीक है। तो अभी आप लोगों को भी अपना खुद का ध्यान रखना पड़ेगा इस चीज़ को लेकर कि अभी ये नहीं सोच सकते कि पूरी तरह से कोविड ख़त्म हो गया है। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी जा रही है रेलवे जो है वो स्टेप उठा रहा है। क्या रेलवे को पता है, यहाँ पे अभी देखोगे यहाँ पे क्या है, साइबर अटैक बहुत सारे देखने को मिले। तो साइबर अटैक के दौरान यहाँ पर क्या है, जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे है इन्होंने क्या करा, जो इनके सी डी ए सी है, centre for development of advance computing, क्या कर रहे हैं ये एजुकेट कर रहे हैं अपने ऑफिशियल्स को, ठीक है, जो भी रेलवे के ऑफिशियल्स हैं उनको जो है एजुकेट करा जाएगा, पढ़ाया जाएगा ये इंटरनेट एथिक्स के बारे में और ये साइबर अटैक्स के बारे में, साइबर हाइजीन के बारे में, साइबर अटैक के बारे में बेसिकली नहीं कि मतलब साइबर हाइजीन के बारे में किस तरीके से हम लोग इन साइबर अटैक से बच सकते हैं, ठीक है। तो एक बहुत बड़ी सिचुएशन है जो कि यहाँ पर रेलवे ये आप कह सकते हो क्रिएट कर रहा है, बोल रहा है कि जो सी डी ए सी है इसको ये एजुकेट करेगा, अपने ऑफिशियल्स को एजुकेट करेगा, ठीक है, इसको एजुकेट नहीं करेगा, जो सी डी ए सी है ये बेसिकली एजुकेट करेगा रेलवे के ऑफिशियल्स को।
और उसके बाद क्या होगा, जो भी साइबर सिक्योरिटी का थ्रेट देखने को मिल रहा है शायद वो रेलवे को भी देखने को मिले, तो फिर उसकी वजह से वो लोग पहले से ही अपना स्टेप लेकर चल रहे हैं, पहले से ही वो लोग उससे टैकल आउट कर रहे हैं ना। उसके बाद यहाँ पर मॉरिशस, आज मैंने आपको कहा है मैप में देखना है, वो न्यूज़ के अंदर भी है मॉरिशस। क्यों? इंडिया ने यहाँ पर ट्रेड डिफेंस पैक्ट साइन किया है मॉरिशस के साथ, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे क्या है यहाँ पर। इंडिया और मॉरिशस ने मिलकर साइन कर लिया है हंड्रेड मिलियन का defence line of credit agreement, और ये सोमवार को ये साइन किया गया, यानी कि कल के दिन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया बहुत सारी चीज़ों को लेकर बात करी गई, जैसे कि C E C P A comprehensive economic cooperation and partnership agreement करा गया है, दोनों के बीच में ये साइन करा गया है। ये दोनों कंट्री आपस में कोऑपरेट करके चलेंगी, ठीक है, जितना हो सकेगा आपस में मिलकर ये काम करने वाली हैं। और इंडिया यहाँ पे पहली, आप कह सकते हो ये एग्रीमेंट इंडिया का पहला ऐसा एग्रीमेंट है जो कि किसी अफ्रीकन कंट्री के साथ यहाँ पर ये किया गया है, इस तरीके का एग्रीमेंट जो कि फोकस करेगा अभी यहाँ पर पैंडमिक की इकोनॉमिक इकोनॉमिक रिकवरी के ऊपर, यानी कोविड नाइन्टीन के बाद हम लोग किस तरीके से रिकवर कर सकते हैं उस चीज़ के ऊपर फोकस करा जाएगा। साथ ही साथ जो बिजनेस है उनको कैसे बढ़ाया जाए या फिर इन्वेस्टमेंट है उसको कैसे बढ़ाया जाए, इन चीज़ों के ऊपर काम करेंगी ये दोनों कंट्रीज़ आपस में मिलकर, ठीक है। फिर एट द लास्ट यहाँ पे ये भी बताया गया, इस आप कह सकते हो मॉरिशस को क्या मिलेगा, मॉरिशस को मॉरिशस को हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे कम से कम चालीस हज़ार टन तक शुगर को, शुगर एक्सपोर्ट करेंगे हम लोग। और उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे ये सारी स्टेटमेंट दी गई है हमारे external affair minister mister Jaishankar Prasad ji के द्वारा। तो यहाँ पर बेसिकली इंडिया और मॉरिशस जो है रिलेशन इनके अच्छे होते हुए नजर आ रहे हैं, तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। नाउ पेज नंबर 11 पर आपको एडवर्टीजमेंट रिलेटेड सारे आर्टिकल दिखेंगे। पेज नंबर 11 और 12 हमारा किसी काम का नहीं होता है, तो उसको आपको एज इट इज़ छोड़ना है। पेज नंबर 13 की तरफ आएंगे तो यहाँ पर ये वाला आर्टिकल आता है, इंपॉर्टेंट है। बात करी जा रही है ईरान और आई ए ई ए, ठीक है, ये एक डील तक पहुंच चुके हैं। बेसिकली ये आई ए ई ए है क्या, इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। देखो क्या होता है कि ईरान के साथ एक न्यूक्लियर डील सेट हुई थी। आई होप आप लोगों को, सभी लोगों को न्यूक्लियर डील के बारे में मालूम होगा। एक न्यूक्लियर डील करी गई थी ईरान के साथ और ये करी गई थी बराक ओबामा के द्वारा, ठीक है। बराक ओबामा यूएसए के प्रेसिडेंट, अभी के टाइम पर डोनाल्ड ट्रंप है, डोनाल्ड ट्रंप से पहले हुआ करते थे जो बाइडन, जो बाइडन सॉरी <laughs> उल्टा बता दिया, चलो अभी के टाइम पे कौन है, जो बाइडन प्रेसिडेंट है। जो बाइडन से पहले फ्लो फ्लो में एकदम तेज़ी से, सही है, तो जो बाइडन से पहले कौन हुआ करते थे, डोनाल्ड ट्रंप, और डोनाल्ड ट्रंप से पहले कौन हुआ करते थे, बराक ओबामा, ठीक है। तो बराक ओबामा के टाइम पर जो है ये डील को साइन करा गया और इस डील के अंदर ये बोला गया था जो ईरान है, ईरान ईरान के अंदर देखो यूरेनियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। ईरान यूरेनियम का एनरिचमेंट ना करे क्योंकि यूरेनियम से हम लोग क्या कर सकते हैं, एटॉमिक बम बना सकते हैं, ठीक है, एटम बम, परमाणु बम जिसे बोलते हैं, जो कि काफ़ी खतरनाक होता है, ठीक है। और इस एटम बम को ना बनाए ईरान, इसलिए यहाँ पर ये डील बनाई गई थी, ठीक है। अब ये बराक ओबामा और यानी यूएसए और ईरान के बीच में ये डील हो गई थी, लेकिन कुछ टाइम बाद क्या हुआ, बराक ओबामा का टाइम खत्म हो गया, आ गए डोनाल्ड ट्रंप। अब डोनाल्ड ट्रंप भाई साहब ने क्या करा कि भाई जो ये डील है इसमें से पूरा इन्होंने यूएसए को बाहर निकाल दिया, बोला कि भाई यूएसए इस डील के अंदर रहेगा ही नहीं। अब इस डील को, इस डील के अंदर से बाहर निकल गए और ईरान की बुरी हालत कर दी। ईरान के ऊपर लगातार सैंक्शंस के ऊपर सैंक्शंस थोपते चले गए ये, ठीक है। यहाँ तक सिचुएशन क्रिएट हुई। फिर उसके बाद क्या हुआ, अब यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप का टाइम भी खत्म हो गया, आ गए जो बाइडन। अब जो बाइडन का यहाँ पर आप कह सकते हो जो बाइडन और बराक ओबामा दोनों एक ही साइड के, एक ही सोच के। तो जो बाइडन ने फिर कोशिश करी है कि भाई ये जो न्यूक्लियर डील है ये होनी चाहिए ईरान के साथ, ठीक है। तो उसके बेसिस पे यहाँ पर फिर से काम चल रहा है और बोला जा रहा है कि भाई ईरान और आईएईए एक ऐसी डील तक पहुँच चुके हैं। यहाँ पर क्या हुआ है कि जो ईरान है उसने ये बोल दिया है कि भाई जो यूएन के इंस्पेक्टर्स हैं वो आकर न्यूक्लियर साइट पर चेक कर सकते हैं, ठीक है, जो इंस्पेक्शन कर सकते हैं, देख सकते हैं ईरान पर, ठीक है। तो यहाँ तक अभी डील पहुँची है। अभी अभी जो सॉल्यूशन है ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, ये अभी एक टेम्प्रेरी सॉल्यूशन है, ठीक है। एक इसका आपका वो परमानेंट सॉल्यूशन आ गया है तो ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ईरान को वापस से ऐसा सोच रहा है ईरान कि भाई अगर हम फिर से डील के अंदर आ जाएं, फिर से ये सारी चीज़ें हो जाएं, तो फिर हमारे पास फिर से प्रॉब्लम हम लोग को ये देखने को ना मिले, क्योंकि आने वाले टाइम पर फिर से जैसे अभी हुआ है वैसा पहले भी हो सकता है। ओके, चलो उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल। बात करी गई म्यांमार के बारे में। म्यांमार का आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है, तो इसको ज़रूर याद रखना। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, म्यांमार के अंदर मिलिट्री कू देखने को मिला है और इस कू यानी जिसको हम लोग बोलते हैं तख्ता पलट, इसने क्या करा, जो वहाँ पर सरकार चल रही थी, डेमोक्रेसी थी, उसको ख़त्म कर कर वहाँ पर क्या आ गया, एक मिलिट्री का रूल आ गया। तो उसकी वजह से जो म्यांमार है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। हज़ारों लोग बाहर निकल कर आकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हज़ारों लोग प्रदर्शन कर रहे हैं कि भाई हमें ये मिलिट्री का रूल नहीं चाहिए, जैसा पहले डेमोक्रेसी हुआ करती थी वैसे ही डेमोक्रेसी हम लोगों को चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि भाई बहुत सारे बिजनेसेस वगैरह शट हो चुके हैं म्यांमार के अंदर, बंद हो चुके हैं इस प्रोटेस्ट के दौरान। नाउ पेज नंबर 14 की तरफ आएंगे, that is business section. Economy से रिलेटेड आर्टिकल को कवर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर इस पेज पर आपके लिए एक ही आर्टिकल है जो कि पढ़ना है, वो ये वाला है। बात करी जा रही है growth momentum needs to be strengthened. देखो अगर ग्रोथ हो रही है कंट्री की, कहीं ना कहीं अगर ग्रोथ हो रही है, जैसे कि अभी हमने देखा इकोनॉमी में तो ग्रोथ इस तरीके से जा रही थी, नेगेटिव कर्व था, अब यहाँ पर थोड़ा सा ग्रोथ देखने को मिला है, तो उसमें क्या करना पड़ेगा, उस ग्रोथ में हम लोग को और ज़्यादा पावर डालनी पड़ेगी और इसको और ज़्यादा मजबूत करना पड़ेगा। वो कैसे, जैसे आरबीआई ने स्टेप उठाया, आरबीआई के द्वारा स्टेप उठाया गया। देखो आरबीआई में जो एमपीसी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, ये पूरा का पूरा इन्फ्लेशन वगैरह जो महंगाई वगैरह है इसका रेट सेट करती है। अब यहाँ पर एमपीसी ने तो भाई जो भी रेट था बिल्कुल पहले चल रहा था वो एज इट इज़ रखा, कोई महंगाई वगैरह नहीं बढ़ाई है। तो बेसिकली यहाँ पर इस तरीके से स्टेप उठाना पड़ेगा, क्योंकि भाई जो ये ग्रोथ का मोमेंटम है इसको ज़रूरत है कि भाई इसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करा जाए, इसको और ज़्यादा मजबूत करा जाए, ताकि इकोनॉमी है उसको जल्दी से जल्द हम रिकवर कर पाएँ।
ठीक है, चलो यहाँ पे हुए हमारे प्रीलिम्स रिलेटेड आर्टिकल खत्म। नाउ चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल्स की तरफ। तो आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर, दैट इज एडिटोरियल सेक्शन। और आप लोग को मालूम है हमारे न्यूज़पेपर एनालिसिस में एडिटोरियल थोड़ा सा अलग चलता है। हम लोग क्या करते हैं, जो करंट डे के एडिटोरियल होता है यानी जो आज के एडिटोरियल हैं, इसका हम आज एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे, छोटा सा रिव्यू लेंगे और उसके बाद इसको अगेन कल हम लोग रिवाइज करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इस एडिटोरियल को लेकर चलते हैं। क्यों? क्योंकि एडिटोरियल पर आपको ज़्यादा फोकस करना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है। जैसे कि हमने कल वाले एडिटोरियल जो है, हमने कल का ओवरव्यू ले लिया था और उसका हम लोग आज रिवीजन करेंगे। तो सारी चीज़ें हम लोग दो बार इसका एडिटोरियल का रिवीजन भी हो जाता है आपका इस इस पूरे के पूरे एनालिसिस में। तो एडिटोरियल का डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले इसका हम कार्टून पिक्चर देख लेते हैं। तो कार्टून पिक्चर यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, जिसके बेसिस पे आज का हमने थंबनेल भी लगाया है। कोविड नाइन्टीन के नए स्ट्रेन देखने को मिल रहे हैं, कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से जो बर्डन पड़ गया है वो डॉक्टर के ऊपर अचानक से काफ़ी तेज़ बर्डन पड़ गया है। वैक्सीन वगैरह आज के टाइम पर आप देखोगे कहाँ यार केसेस अगर तेज़ी से बढ़ेंगे तो क्या दिमाग में आ रहा है, वैक्सीन क्या कुछ, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं आज के टाइम पर कंट्री के अंदर। ओके, चलो देखते हैं यहाँ पर क्या क्या आर्टिकल कहना चाहते हैं। पहले आज के एडिटोरियल्स का हम लोग एक ओवरव्यू लेंगे और कल उसको थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर ये वाला एडिटोरियल बोलता है, जो ऑथर हैं इनके द्वारा बोला गया इंडिया और चाइना के रिलेशनशिप्स को लेकर। इस टाइप के आर्टिकल हम लोग ऑलरेडी काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, लगभग एक साल से हम इंडिया चाइना के रिलेशनशिप पकड़ के चल रहे हैं। तो लेकिन यहाँ पर बेसिकली थोड़ा बहुत चेंज है, क्या है, सबसे पहले तो वही सारी चीज़ें बताई गई हैं कि आज के टाइम पर अगर हम रिलेशन देखें तो अभी के टाइम पे थोड़ा सा इंप्रूव हुए हैं, ना कि अगर हम बात करें पहले से, पहले काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुके थे। पिछले साल मई से बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहे थे दोनों के रिलेशन, और दोनों के बीच में बॉर्डर पर स्टैंड ऑफ चल रहा था, दोनों का आर्मी सामने खड़ी हुई थी, कभी भी झड़प हो सकती थी। इनफैक्ट ऐसा दिन भी आया जहां पर हमारे बीस जवान शहीद हुए, ठीक है, इस तरह की सिचुएशन क्रिएट हो रही थी। उसके बाद हमने चाइनीज़ ऐप्स को बैन करा, आपस में झड़प बढ़ती चली गई। उसके बाद यहाँ पे आने के बाद काफ़ी सारी कमांडर लेवल की बातचीत हुई है, लेकिन नवी कमांडर लेवल की टॉक में थोड़ा बहुत सोल्यूशन निकला। और हुआ क्या, इस टॉक के दौरान हम लोगों ने क्या करा, डिसएंगेजमेंट करा। जो बॉर्डर के ऊपर एंगेजमेंट चल रहा था, जो बॉर्डर के ऊपर स्टैंड ऑफ चल रहा था दोनों सोल्जर्स के बीच में, इंडिया और चाइना के सोल्जर्स के बीच में, उसको हमने डिसएंगेजमेंट करा, यानी कि इंडिया के सोल्जर्स को हमने पीछे खींचा और चाइना के सोल्जर्स को भी पीछे भेजा, ठीक है। इस तरीके से डिसएंगेजमेंट को क्रिएट करा गया, यानी कि जो शांति बना के यहाँ पर काम करा गया है। तो इस तरीके के यहाँ पर रिलेशन को डिस्कस करा गया। ना उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो आज के टाइम पर सिचुएशन है। देखो ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलिया और फेसबुक आप दोनों को रिलेशन में देख रहे होंगे कि भाई ऑस्ट्रेलिया के अंदर फेसबुक आज के टाइम पर ये वाली न्यूज़ बहुत पॉपुलर हो रही है। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया, देखो मैं आपको इसका बेसिक क्लियर करता हूँ। ऑस्ट्रेलिया के अंदर हाल ही में एक नया बिल पास किया गया था और उस उस बिल के अंदर बताया गया कि भाई जो भी ऑस्ट्रेलिया की मीडिया है, ठीक है, इस मीडिया को पैसा मिलना चाहिए फेसबुक से। क्यों? क्योंकि मीडिया अपनी मेहनत से कंटेंट बनाती है, न्यूज़ देती है और वो सब फेसबुक पर पोस्ट करती है, तो फेसबुक को इसको पैसा देना चाहिए। लेकिन ये चीज़, ये बात सुनते ही फेसबुक जो घबरा गया। भाई फेसबुक ने क्या बोला कि हम आपके देश में न्यूज़ चैनल ही ओपन नहीं करेंगे। तो अगर आप लोग आज के टाइम पर देख पाओगे जो फेसबुक है ठीक है, फेसबुक के न्यूज़ के चैनल आप नहीं देख पा देख पा रहे थे, ठीक है, किसमें, ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया में आप फेसबुक तो चला सकते हो लेकिन वहाँ के न्यूज़ के चैनल्स ओपन नहीं होंगे। तो यहाँ पे आपको ये बात याद रखनी है, क्यों? क्योंकि एक बिल पास करा गया था ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, फेसबुक के द्वारा बोला गया क्योंकि भाई हम लोग न्यूज़ चैनल ओपन नहीं करने वाले आपके कंट्री में, क्यों, कभी भी हमारे ऊपर पेनल्टी लग सकती है भारी भरकम, ठीक है, क्योंकि ये आपकी कंट्री के अंदर लॉ पास करा गया है, तो इस वजह से जो है ये न्यूज़ के अंदर था। उसके बाद नेक्स्ट एडिटोरियल आता है, यहाँ पर बात ये करी गई है पैंडमिक ने हम लोगों को बहुत कुछ सिखाया है, इस कोविड नाइन्टीन ने बहुत कुछ सिखाया है। और उसके बाद अगर हम बात करें साइंस एंड टेक के मामले में भी हम लोग थोड़ा बहुत आगे निकले हैं, भले ही वो डोमेस्टिक हो या फिर फॉरेन पॉलिसीज़ हो, ठीक है। तो फिर यहाँ पे पेंडेमिक के दौरान क्या क्या सीखा है वो सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। और इनफैक्ट हम लोग ने जो है आप देख पाओगे बहुत सारी जगह पर वैक्सीन्स पहुँचाई है। एक तो इंडिया के पास ही कैपेबिलिटी है इतनी सारी वैक्सीन्स को डेवलप करने का, ये भी दुनिया को पता चल गया है। जो ब्राज़ील के प्रेसिडेंट हो गए और भी जगह का प्रेसिडेंट हो गए, उन्होंने तारीफ़ करी है इंडिया की, ठीक है, इंडिया को thank you बोला एक तरीके से जिन जिन को इंडिया ने वैक्सीन पहुँचाया है। तो इस तरीके की सिचुएशन क्रिएट हुई है, पेंडेमिक से बहुत कुछ सीखा गया है। उसके बाद बताया गया इंडिया जो है अपना एक आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव की तरफ चला, ठीक है। अगर यहाँ पे कोविड नाइन्टीन ना होता तो इस तरीके के हम लोग इस तरीके के स्टेप की तरफ भी नहीं बढ़ पाते, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। तो साइंस एंड टेक के मामले में काफ़ी तेज़ी से बढ़े हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये भी बोला जा रहा है इंडिया का डिसीजन जो है आज के टाइम पर जो है उसको आ, क्या करना पड़ेगा, जितने भी क्राइसिस हैं कोविड नाइन्टीन के उनको एक अपॉर्चुनिटी में क्रिएट करना पड़ेगा, ये यहाँ पर बताया गया। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर आते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बताया गया एनिमल हस्बेंड्री के बारे में। तो जो नए रूल्स हैं एनिमल हस्बेंड्री के अंदर, वो नए मेथड हैं, वो काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं जो कि एनिमल हस्बेंड्री को बूस्टअप कर सकते हैं। एनिमल हस्बेंड्री मतलब जो भी आपका फार्म हाउस है, फार्म है, वहाँ पे आपने एनिमल्स वगैरह पाल रखे हैं, उनकी केयर करना अच्छी तरीके से, उनकी ब्रीडिंग करना, तो उसको हम लोग बोलते हैं एनिमल हस्बेंड्री। तो अगर हम लोग इसको अच्छी तरीके से लेकर चलेंगे तो इससे बहुत बेनिफिट देखने को मिलता है, जैसे कि आपकी पोल्ट्री इंडस्ट्री ग्रो होती हुई नज़र आएगी। जितनी अच्छी तरीके से आप अपनी जानवर की केयर करोगे, चाहे वो बफेलो हो गया या फिर कोई भी हो गया, तो उससे आपको एग, मिल्क बहुत अच्छे मात्रा में मिल सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री ग्रो होती हुई भी नज़र आ सकती है। देखो मैंने आपको ये सिर्फ आर्टिकल का एक ओवरव्यू दिया है, कल हम थोड़ा सा डिटेल में भी इसको एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है, रिवाइज करेंगे कल, ठीक है। तो चलते हैं आप अपने कल के एडिटोरियल्स का रिविजन करने। नाउ यहाँ पर है हमारे कल वाले एडिटोरियल, जल्दी से इनका रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, ये कार्टून पिक्चर देखेंगे, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो कार्टून पिक्चर में बोला गया जो पेट्रोल के प्राइसेस है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ठीक है। इनफैक्ट हमने कल का थंबनेल भी इसके बेसिस पर बनाया था। नाउ यहाँ पर सबसे पहला आर्टिकल बोलता है फाइनेंस कमीशन के बारे में कि भाई जो फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन है वो अच्छी तरीके से काम कर रही है। अगर हम बात करें कंट्री के अंदर, सबसे पहले बात करते हैं फाइनेंस कमीशन का क्या काम होता है। यहाँ पे आप देख पाओगे फाइनेंस कमीशन का काम होता है एक बैलेंस बना के रखना। फाइनेंस कमीशन यानी जितना भी टैक्स आया है सरकार के पास, जितना भी टैक्स है उसका एक बैलेंस बना के डिस्ट्रीब्यूट करना। तो आपको याद रखना है फाइनेंस कमीशन मतलब टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन। किसके बीच में करेंगे डिस्ट्रीब्यूट? वो करेंगे सेंटर, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। सेंटर और स्टेट्स के बीच में हम लोग को इसको अच्छी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। ये काम होता है फाइनेंस कमीशन का। और इसको आज के टाइम पर सरकार सॉरी फाइनेंस कमीशन है अच्छी तरीके से कर रही है। यहाँ पर ये बोला जा रहा है सेंटर और स्टेट्स जो हैं यहाँ पर इन दोनों के बीच में ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। सेंटर और स्टेट्स के बीच में जो है हम लोग ये पूरी तरह से टैक्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है बेसिकली आप फाइनेंस कमीशन का मतलब ही जान लो क्या होता है, यही मेरा मकसद था कि आप लोग जान पाओ जो क्या इसका रोल होता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इससे रिलेटेड कभी भी आर्टिकल आ जाते हैं। तो इंडिया के अंदर क्या सिचुएशन है वो यहाँ पर बताई गई है कि भाई आज के टाइम पर अच्छी तरीके से ये बॉडी काम कर रही है, ठीक है। ज़्यादा बच ज़्यादा मत याद रखो इसमें, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे मार्स मिशन के बारे में बताया गया था अभी कि हमने डिस्कस किया रिसेंटली, जो नासा है उसने एक मार्स मिशन अपना क्रिएट किया है और सक्सेसफुली इसका मिशन ये पूरा हो चुका है। तो इस मिशन के बारे में जानेंगे। यहाँ पर बहुत सारी फालतू चीज़ें भी हैं जो कि हमें बिल्कुल नहीं पढ़नी, तो आपको हम लोग काम की चीज़ें पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर आप लोग नीचे देखोगे इस मार्स मिशन के बारे में मैं आपको क्लियर पांच लाइनों में पूरा का पूरा ये मिशन समझा दूंगा, तो इसकी कोई दिक्कत नहीं है। इस मिशन का नाम है मार्स 2020, ठीक है। क्या नाम है? मार्स 2020 इस मिशन का नाम है। उसके बाद यहाँ पे एक मार्स जो मंगल ग्रह है वहाँ पे एक रोवर भेजा गया था, उस रोवर का नाम है परसेवरेंस। तो याद रखना रोवर का नाम क्या है, परसेवरेंस। उसके बाद यहाँ पे बात करें इसका मेन मकसद क्या है इस मिशन का। मेन मकसद यह है कि ये मार्स पर जाएगा, मंगल ग्रह पर जाकर वहाँ से कुछ सैंपल्स क्रिएट कलेक्ट करेगा और सैंपल्स लेकर वापस अर्थ पर आएगा, जिसके ऊपर वापस से खोज वगैरह करी जाएगी। नाउ इस मिशन को लॉन्च कब किया था, गया था? 30 जुलाई 2020 में इसको लॉन्च किया गया। और ये मिशन मंगल ग्रह पर कब लैंड हुआ? 18 फरवरी 2021 में ये लैंड हुआ। कहाँ पर? मार्स में एक जगह पड़ती है जेजेरो क्रेटर, वहाँ पर ये पूरा का पूरा मिशन लैंड हुआ था, ठीक है। सिंपल। अब यहाँ पे ज़्यादा क्या क्लियर करना है भाई, यही सारी चीज़ यहाँ पर बताई गई भाई, कहाँ पे लैंड हुआ, जेजेरो जेजेरो क्रेटर पे लैंड हुआ, नासा के द्वारा लॉन्च करा गया, परसेवरेंस रोवर का नाम था, वही सारी चीज़ें बताई गई। हमने पांच लाइन में पूरा का पूरा मिशन खत्म कर दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है इंडिया के ऑनलाइन के एजुकेशन के बारे में। अगर हम बात करें पेंडेमिक की वजह से, कोरोना की वजह से बहुत सारे लेसन्स हम लोगों ने सीखे भी हैं, लेकिन अगर हम बात करें एजुकेशन सेक्टर में तो बहुत बड़ा गैप आया है। कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई हैं। बात करें सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सभी जगह पर प्रॉब्लम्स देखने को मिली हैं। सबसे पहले बात करी गई एजुकेशन के अंदर बहुत बड़ा गैप कैसे क्रिएट हुआ। लगभग 300 मिलियन जो बच्चे हैं वो यहाँ पर स्कूल से ड्रॉप आउट कर चुके हैं, स्कूल से हट चुके हैं। क्यों? बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनके सामने आ चुकी होंगी। हम यहाँ पे प्रॉब्लम्स डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बहुत सारी चैलेंजेस उन्होंने फेस किए होंगे, फाइनेंशियल उनके पास पैसा नहीं होगा, इस वजह से यहाँ पर ही सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, ठीक है। यहाँ पर ये रेड कलर की लाइन को इग्नोर करना, ये भाई हो गया ऐसे ही। और उसके बाद यहाँ पे बताया गया भाई देखो आज के टाइम पर हमने देखा था कोविड नाइन्टीन आया, उसकी वजह से जो है स्कूल्स वगैरह बंद हुए, एक एजुकेशन के अंदर गैप आया। लेकिन दूसरी तरफ एक क्या चल रहा था, डिजिटल लर्निंग। अब डिजिटल लर्निंग चल रही थी, यानी आप फ़ोन्स वगैरह से अपनी क्लासेस वगैरह ले रहे थे, लेकिन उसके अंदर भी एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। भाई सभी के पास फ़ोन है क्या? ऐसा भी तो नहीं है सभी के पास फ़ोन हो, या फिर स्कूल वालों ने फोर्स भी किया होगा भाई फ़ोन खरीदो, फ़ोन खरीदो, ठीक है, तो इस क्या आपको पढ़ाई होनी है, तो यहाँ पे सभी के पास फ़ोन नहीं था।
तो ये भी प्रॉब्लम देखने को मिली है। और यहाँ पर बताया गया भाई चिल्ड्रन, जो चिल्ड्रन के अंदर जो अपना मेल बच्चा है, जो भी लड़का है, उसको ज़्यादा प्रायोरिटी पर रखा होगा, गर्ल को जो है उन्होंने पीछे छोड़ दिया होगा। मान, मान लो किसी परिवार के पास पैसे कम है इस समय या फिर फाइनेंशियल लॉस चल रहा है, तो वो क्या कहेंगे, वो कहेंगे लड़का बेटे तू पढ़ और लड़की को वो पीछे रहने देंगे। तो इस तरीके की सिचुएशन देखने को मिली है, वो यहाँ पर ऑथर के द्वारा बताया गया। यहाँ पे आप देखोगे वही चीज़ें ऑथर गर्ल स्टूडेंट को वो पीछे छोड़ देंगे और बॉय स्टूडेंट को आगे बढ़ा लेंगे। इस तरीके की यहाँ पर चीज़ें ऑथर के द्वारा बताई गई और ऐसी चीज़ें देखने को मिल भी रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑनलाइन एजुकेशन है उसको यहाँ पे क्रिटिसाइज़ करा गया, एक तरीके से बोला गया भाई सभी के पास यहाँ पर ये सारी चीज़ें नहीं है। सरकार ने बहुत सारी चीज़ें लॉन्च करी, free e learning platforms, Diksha portal, इस तरीके की चीज़ें लाई गई हैं, लेकिन यहाँ पर इन चीज़ों से फ़ायदा तो कुछ हुआ नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास जो है ये फ़ोन्स, टैबलेट्स, ये सारे चीज़ें थी नहीं, ठीक है। बहुत सारे लोगों के पास हैं, हम समझते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के पास नहीं है। जिनके पास नहीं है वो ज़्यादा मात्रा में लोग आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे, जो कि रूरल एरियाज़ में जो बिलोंग करते हैं, तो उसकी वजह से यहाँ पर सारी सिचुएशन क्रिएट करने को मिल रही है। अगर हम बात करें बिहार, उत्तर प्रदेश, यहाँ पर पे सबसे ज़्यादा देखने को मिला है ये एजुकेशन का गैप जो है काफ़ी बढ़ता हुआ नजर आया है। नाउ अब क्या है, जैसे ही स्कूल खुलेंगे हम लोगों को क्या करना है, ये बोला गया नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के दौरान यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, चिल्ड्रन को एक आप कह सकते हो अच्छी तरीके से री एनरोलमेंट करना पड़ेगा एजुकेशन के अंदर। दूसरी बात, सरकार को यहाँ पर रिमीडियल ट्यूशन्स देने पड़ेंगे ताकि जो बच्चा है जिसकी अभी भी पढ़ाई का इतना बड़ा गैप हुआ है, या फिर बच्चा क्या है देखो पढ़ा नहीं है ना, तो बहुत सारे आप कह सकते हो पढ़ाई से उसका नाता काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है, ठीक है, बहुत चीज़ें वो भूल चुका है, जितना आता था वो भी सब कुछ भूल चुका है। तो उन चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा और आगे लेकर चलना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात, गर्ल्स को फ्री एजुकेशन देनी पड़ेगी, क्योंकि घर वाले नहीं पढ़ाना चाहते गर्ल्स को, जिनके पास लड़का लड़की दोनों है तो वो लड़के को आगे निकलना चाहेंगे। तो ऐसी सिचुएशन को सरकार को लेकर चलना पड़ेगा। ओके, पेज नंबर सेवन की तरफ आएंगे, यहाँ पर आता है नेक्स्ट आर्टिकल, प्रिया रमानी का केस बताया गया है। प्रिया रमानी का केस मैंने कल ही न्यूज़पेपर एनालिसिस में डिस्कस किया है। अगर आप लोगों के पास टाइम हो, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस केस को मैं यहाँ पे समझाऊंगा तो, तो आप लोग कल वाला वीडियो जाकर देखकर प्रिया रमानी का केस समझ सकते हो। मैंने आप लोगों को कल प्रिया रमानी का केस पढ़ाया था, ठीक है। उसके बाद मैंने दूसरा केस आप लोगों को उन्नाव वाला केस बताया था। तीसरा मैंने आपको कल, कल मैंने तीन केस डिस्कस किए थे कल के न्यूज़पेपर एनालिसिस में। तीसरा था दीक्षा रावी वाला केस, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें मैंने कल डिस्कस करी थी, तो आप जाकर वहाँ से एक बार देख लेना, ठीक है, वरना गाइज यहाँ पर वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो इसी के साथ करते हैं हम लोग आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस समाप्त। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.